Hello my sweet audience, कैसे हैं आप? I hope खुशबाश हूँ। स्टार्ट की है एक let's glow and fit challenge together.
जी तो my sweet people, let's get fit and glowing skin as well. इसके लिए सबसे पहले ये एक स्मूदी की रेसिपी आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो कि होगा आपका ब्रेकफास्ट। आपने सुबह उठ के नीम गर्म पानी पिएं, अपना वर्कआउट करें। अगर आप जिम नहीं जा सके सकते तो घर में ही वॉक करें, रनिंग करें, व्हाटएवर। उसके बाद एक मीडियम साइज़ का Apple लें, स्किन के साथ सेब यानी कि उसका छिलका ना उतारें। बीट रूट यानी कि एक चुकंदर लें मीडियम साइज़ का, उसका छिलका उतार के उसके पीसेस कर लें और साथ आधा इंच अदरक का टुकड़ा आपने इस्तेमाल करना है। तीनों बहुत ही इजी चीज़ें हैं और इसको आपने करना है शेक। इसको अच्छे से शेक करें, उसके बाद अपने कंटेनर में निकालें और इसमें करें एक लीमू squeeze and your smoothie is ready.
Hello, कैसे हैं आप सब? I hope आप लोग फिट होंगे, फाइन होंगे। मैंने वीडियो बनाने के लिए पूरा सेटअप लगाया, साथ मैंने ये जूस बनाया और मैंने सोचा कि मैं साथ साथ मास्क क्रीम बनाऊंगी। Basically I am making a cream, लेकिन उसे हम मास्क की तरह लगाएंगे for a skin whitening and brightening. लेकिन इतना डिज़ास्टर हुआ, तेज़ बारिश शुरू हो गई और मेरे जो ड्राइंग रूम में वीडियो बना रही थी वहाँ पे यू पी एस का कोई कनेक्शन नहीं था। फिर मैंने अपना सारा सामान उठाया, यहाँ आई। बहरहाल cut story short, let's make brightening whitening cream. पहली बात होती है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट बात है, let's suppose आप बहुत गोरे हैं और अपना जो भी टोन आप चाह रहे होते हैं वो किसी हद तक हम मेकअप से भी हासिल कर लेते हैं, लेकिन अगर स्किन का टेक्सचर नहीं अच्छा, अगर स्किन की आ, का स्ट्रक्चर नहीं अच्छा, तो फिर वो वाइट वाला चेहरा भी मज़े का नहीं लगता। अब मैंने स्टार्ट करनी है अपनी क्रीम बनाना। इस क्रीम के लिए सबसे पहले आप लोगों ने लेनी है योगर्ट। योगर्ट इसमें मैं आपको रिकमेंड करूंगी कि आप बाहर वाली ले लें, घर वाली ले लें। दही का इस्तेमाल बेसिकली करना है। दही में होता है लैक्टिक एसिड, बहुत brightening whitening प्रॉपर्टीज़ होती हैं इसके अंदर। और दूसरा जो मेन इंग्रेडिएंट इसमें यूज़ हो रहा है वो है चावल का आटा। चावल का आटा भी बहुत सारे मास्क मैंने अब तक इसके बताए हैं। चावल का आटा कि हर कोरियन, चाइनीज़, इवन के अब तो यूरोपियन स्किन केयर में भी आपको मिलेगा। Best anti ageing, best whitening, best exfoliation properties. ठीक है, बस इन्हीं दो सिंपल से इंग्रेडिएंट्स को लेके हमने अपना ये मास्क बनाना है और let's make it. तो सबसे पहले मैंने लेना है थ्री टेबल स्पून चावल का आटा और इसमें मैंने सेम क्वांटिटी में योगर्ट ऐड करनी है। कोशिश कीजिएगा कि आपकी योगर्ट बहुत पतली ना हो, थोड़ी थिक वाली योगर्ट लीजिएगा, नहीं तो बाजार की भी योगर्ट बेहतरीन है। ठीक है, थ्री टेबल स्पून ही इक्वल क्वांटिटी में हमने ले ली दही। दही और चावल का पेस्ट रेडी। देखें, ये जो हमारी क्वांटिटी बनी है ये हमें अब फॉर सेवन डेज इनफ है, ठीक है। अच्छा, और इसको अब मैं आपको यूज़ करने का तरीका बताऊंगी। तो इसको यूज़ करने के लिए सिंपली ये देखें, ये बन गई है मेरी क्रीम दही और चावल के मिक्सचर से। अब हमने करना क्या है, ये जो है मेरे हाथ साफ थे इसलिए इसको मैंने ऐसे किया, आप लोग इसको चम्मच चम्मच से मिक्स कर लीजिएगा। अच्छा, तो अब आपने क्या करना है कि इस वाले मिक्सचर से आपने डेली, जैसे कि आज मैं आपके सामने लगाने वाली वाइप से एक दफ़ा फेस वाइप कर लेती हूँ। वैसे मेरा फेस वाइप्ड है, वॉश्ड है, क्लेंस्ड है। ये देखें, ये मैंने अच्छे से साफ कर दिया। और अब मैंने क्या करना है, अब मैंने सिंपली या तो आप लोगों ने लेना है अर्के गुलाब या आप लोगों ने ले लेना है पोटैटो का जूस, ठीक है। जिनके चेहरे पे दाग धब्बे हैं उनके लिए मोस्ट रिकमेंडेड है पोटैटो का जूस। तो आपने डेली करना क्या है, अपनी साफ हथेली के ऊपर ही लेना है आपने पोटैटो का जूस। इस पोटैटो के जूस में आपने इतनी सी ये क्रीम लेनी है और इसके लिए आपको बहुत फैंसी होने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमने ये सेवन डे का चैलेंज है, इसको हमने सेवन डेज करना है, तो ये इसी तरीके से अच्छे से हो सकेगा। अच्छा, और जिन लोगों का दाग धब्बों का इशू नहीं है या डेली वो सेवन डेज तक पोटैटो का जूस निकालना उनके लिए फ्रेश, क्योंकि ये फ्रेश ही यूज़ होगा, मुश्किल है, तो आप लोगों ने क्या करना है, आपके लिए ऑप्शन है अर्के गुलाब की। आपने अपनी इस पेस्ट को अर्के गुलाब में मिक्स करना है।
अब आपने इस तरीके से, ठीक है, ये इसका हम लेप कर रहे हैं लाइक मास्क। तो सिंपल सी ये रूटीन है, लेकिन इसके benefits oh my god. Seven days regular लगाएं और फिर आप साथ ये मेरे मेरी जो आपने ग्लो रेसिपी वाला जूस है ये आपने सेवन डेज रेगुलर पीना है, ठीक है। और फिर मेरे से आपने अपने बिफोर एंड आफ्टर शेयर करने हैं। अच्छा, अगर आप चाहते हैं कि सेम ही इसकी आप एप्लीकेशन अपने हैंड्स और फीट पे करें तो हैंड्स और फीट के लिए आपने क्या करना है, ये आपने क्रीम बना के फ्रिज में रख लेनी है योगर्ट और राइस की, ठीक है। तो ये राइस बहुत सॉफ्ट अपना हो जाएगा, तो ये अंडर आइज के लिए, अंडर आइज पे बस आपने रगड़ना नहीं है, नेक को आपने नहीं भूलना, ठीक है। ये देखें, नेक पे लगा लिया। और अच्छा, हैंड एंड फीट का बता रही थी, हैंड एंड फीट पे लग, भी ये लगेगा। और हैंड और फीट पे लगाने के लिए आपने क्या करना है, पोटैटो में ही इसका, पोटैटो के रस में ही इसका पेस्ट बनाएं या अर्के गुलाब में बनाएं। Three to four drops of, अगर आपकी स्किन सेंसिटिव नहीं है तो तीन से चार ड्रॉप्स आप अपने फेस वाली क्रीम में भी लेमन के डाल सकते हैं, लेकिन सेंसिटिव स्किन वाले बी वेरी केयरफुल, ठीक है। और लेकिन हाथों और पैरों के लिए ईजीली आप इसमें लेमन के फ्यू ड्रॉप्स मिक्स करें।
और इस क्रीम को लाजमी फिर आप हैंड्स पे भी लगा लिए, ठीक है। मैं इसको वॉश करके आती हूँ थर्टी मिनट्स बाद। तब तक चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक कर लें। क्यों भूल जाते हैं, इतनी सारी एफर्ट होती है। ऑब्वियसली एफर्ट मैं अपनी मर्जी से कर रही हूँ, लेकिन आप लोगों के लिए बहुत दिल से कर रही हूँ। तो do like, share and subscribe my channel, भूलना नहीं है। मैं जल्दी से वॉश करके आती हूँ, फिर दिखा।
जनाब तो देख रहे हैं रिजल्ट्स, तो जल्दी से आप भी बनाएं, आप भी लगाएं, शेयर करें अपने फ्रेंड्स और फेलोज़ के साथ ताकि।